जुलाई 2022 का महीना बीच चुका है और ये महीना टाटा मोटरस के लिए एक शानदार रहा है क्योंकि टाटा मोटरस ने पांच बड़े रिकोर्ड्स बनाये हैं कारों के सेल्स फिकर के मामले में सबसे बड़ा जो रिकोर्ड है वो ये कि उसकी जो सेल है वो हाइस्ट एवर वो है एवी का क्योंकि किसी भी एक महीने में सबसे ज़्यादा एवी भी बीते महीने यानि जुलाई 2022 में बेची है और साथी साथ टाटा टिगोर की एक महीने में सबसे ज़्यादा यूनिट भी की है ये चोथा रिकोर्ड भी इसके नाम हुआ है और साथी साथ पांच वा और मेत्र पॉंड डिकोर्ड वो ये की टाटा पंच अटार अक्टोबर 2021 को लॉंच हुई उसके बाद से पहली बार है उसने एक महीने में सबसे ज़्यादा पंच बेची है तो उसकुल मिला के इस परकार के विविन आंकड़े देखें तो टाटा के लिए आने वाला समय और बैतर होने वाला है थेर साथियों अब बात करें सेल्स फिगर की तो जुलई 2022 में टाटा मोटर शने कमाल का परदशन करते हुए 47,505 यूनिट बेची है 47,505 यूनिट बेची है जो 57% ज्यादा है यानि जुलई 2021 इसकी तुलना करें तो उससे 77% ज्यादा है जुलई 2021 में 30 30,185 यूनिट भी की थी 30,185 जो अब 17,320 यूनिट बढ़ करके 47,505 यूनिट बेची है वही यदि पिछले से पिछले मेने यानि जुन से जुलई की तुलना करें तो जुन 2022 में टाटा ने एक बार फिर से सरवादी कारें बेची थी 45,045,197 यूनिट थी लेकिन उस चुकी है जून से जुलाई में 2308 यूनिट जादा भी की है जून से जुलाई में और ये 4,000 45,177 में से 47,505 यूनिट पहुंच चुकी है CNG की बात करें तो हाइस टेवर CNG कारें भी की है इस महीने यानि जुलई 2022 में कुल 5,293 यूनिट भी की है EV सेगमेंट की बात करें तो EV में भी हाइस टेवर सेलिंग हुई है सबसे ज़्यादा EV टाटा ने इसी महीने में 4,022 यूनिट बेची है साथी साथ टाटा पंच की भी अधिक्तम यूनिट इसी महीने भी की है कितनी पंच भी की है अगले एक छोटे से एक मिनट की व्यूडियो में आपको बताएंगे वो भी आप अब अब शिये देखिएगा टिगोर की 5,433 यूनिट भी की है जो किसी एक महीने में सबसे ज़्यादा है और यदि टोटल जो कारें हैं 47,505 उनमें से सिर्फ और सिर्फ SUV की बात करें यनि सफारी, एरियर, पंच और नेक्सन की बात करें तो इनमें कंट्रिबूशन है वो 64% है कुल गाडियो में टाट सांदार परफॉर्मेंस दिया है कार वाइज सेल्स पिकर टाटा मोर्टर्स के हम अगले वीडियो में आपके सामने रखेंगे आसा है आप इस चैनल को सबस्क्राइब वभूशी करेंगे क्योंकि कारों के सेल्स पिकर सबसे पहले हम आप तक पहुंचाते रहते हैं नमस्का धन्यवाद